वाओ, लग रही है ना यमी। हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Ozone Kitchen में आप सबका। तो आज क्या लाई हूँ मैं आप सबके लिए थोड़ा सा हॉट, थोड़ा सा टेस्टी या फिर थोड़ा सा स्पाइसी। सर्दियों का मौसम हो और अगर आपका राजस्थान आना हो और अगर हमारे किसी घर में मेहमान नवाजी में आपको इस तरह की हल्दी मटर पनीर की सब्जी ना मिले, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो चलिए आज बनाते हैं ये एक किलो हल्दी, गीली haldi ki sabji, जिसकी पहले हम स्किन करेंगे पील और इस तरह का कद्दूकस करने वाला बर्तन जो कि सबके घरों में होता है, इसके आज जो बड़े वाले होल हैं वहां से हम करेंगे कद्दूकस। लेकिन किस तरह से, तो सबसे पहले एक किलो हल्दी ली है मैंने यहाँ पर, इसके ऊपर की स्किन को करेंगे पील अच्छे से, ये देखिए इस तरह से। और इसको पील करने से पहले भी मैंने एक बार अच्छे से वॉश कर लिया है और कपड़े से पोंछ लिया है। और इस तरह से इसकी स्किन को हल्का हल्का सा पील ही करना है, क्योंकि इस समय हमारे राजस्थान के जोधपुर शहर में जिस तरह की हल्दी आ रही है ना, तो बिल्कुल ना के बराबर इसके ऊपर की ये स्किन आ रही है। पर फिर भी हमें ये थोड़ा सा जो है इस तरह से हटा के साफ कर लेना है। और अब मैं डालूंगी इसको नॉर्मल पानी के अंदर और एक बार वॉश फिर से करूंगी। तो इस तरह से हम आ, पूरी हल्दी को हमें पील करके और पानी से वॉश करके और कपड़े से पोंछ लेना है, या फिर थोड़ी देर के लिए आप इसको हवा में रख दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर पानी वाली गीली हल्दी को हम पकड़ के कद्दूकस करेंगे ना तो वो हमारे हाथों से फिसलेगी। तो इसी तरह से मैंने पूरी हल्दी को कद्दूकस कर लिया है और बाकी की तैयारी भी मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैंने लिए हैं दो बड़े टमाटर, चार बड़ी बड़ी ग्रीन चिली, दो इंच का अदरक का टुकड़ा और लगभग पच्चीस से सत्ताईस मतलब पच्चीस तीस जो है गार्लिक की कलियां हैं, पतली पतली हैं। अगर ज़्यादा मोटी है वो कलियां तो आप बीस से पच्चीस ले सकते हैं। मटर ले लिए मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम और ये पनीर भी ले लिया मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम। मटरों को मैंने छील लिया है, ये कच्चे मटर हैं, बॉइल्ड नहीं है। और ये दही ले लिया मैंने यहाँ पे तीन सौ ग्राम, ना बहुत ज़्यादा खट्टा है और ना ही बहुत ज़्यादा फीका है, तो नॉर्मल घर में जो दही जमा होता है वो लिया है मैंने। और दो बड़े साइज के टमाटर हैं, टमाटर अगर छोटी साइज के हैं तो एक टमाटर की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। यहाँ मैंने अब इनको आ, कर लिया है चॉप। दो ग्रीन चिली मैंने इस तरह से लंबाई में काट के रख दिया और देखिए ये साथ में घी रखा है, घी कितना लगता है वो साथ साथ बताऊंगी। पनीर के पीस कर लिए मैंने इस तरह से छोटे, और टमाटर को भी कर लिया हमने चॉप, और गार्लिक की कलियां और ग्रीन चिली दो लेकर उसको भी हमने चॉप करके रख लिया है। अब मैंने रख दिया यहाँ पे आयरन की कढ़ाई और उसमें डाल दिया है थोड़ा सा पानी, लगभग एक डेढ़ गिलास के आसपास। उसमें डालूंगी मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक यानी कि हाफ टी स्पून, और जो हमने कच्चे मटर छील के रखे हुए हैं इन्हें हम बस बहुत ज्यादा बॉईल नहीं करेंगे। जैसे ही पानी में बुलबुले उठेंगे ना, नमक को एक बार चला लेते हैं पानी को ताकि नमक भी पूरी तरह से घुल जाए। और जैसे ही इसके अंदर उठेंगे पानी के बुलबुले यानी कि ये इस तरह से, और हमें क्या करना है, एक बाउल में मैं इसको पानी के साथ मटरों को डाल दूंगी बाउल के अंदर, और उस बाउल को मैं ढक्कन लगा के रख दूंगी ताकि वो आ, अपनी इसी गर्म पानी के अंदर की हीट में सॉफ्ट हो जाएंगे थोड़ी देर में। देखिए इस तरह से इसको हम कवर करके साइड में रख देते हैं।
कढ़ाई मैंने आयरन की ली है। आयरन की कढ़ाई बहुत अच्छी रहती है ऐसी ट्रेडिशनल सब्जियों को बनाने के लिए, क्योंकि देखिए ऐसी मोटी कढ़ाइयों में इस तरह की सब्जी बनाने से वो चिपकती नहीं है। तो चलिए पहले सब्जी बना लेते हैं, फिर आयरन के फायदे क्या होते हैं आयरन की कढ़ाई में बनाने के लिए वो बताऊंगी। देखिए हाथ हो गए पूरी तरह से पीले। अब मैंने यहाँ पर देसी घी, जी हाँ देसी घी का इस्तेमाल किया है, जो कि मैंने लिया है यहाँ पर चार बड़े वाले चम्मच। और जैसे ही इस तरह से धुआं उठने लगे ना देसी घी में से, यानी कि फुल गर्म हो जाए, उसके बाद में आप एक पनीर के पीस को इस तरह डाल के देख लीजिए, कढ़ाई में वो बिल्कुल ना चिपके, इतना गर्म होना चाहिए। हाँ जले ना, ये ध्यान रखिए। और अब इसके अंदर सारे पनीर के जो मैंने पीसेस करके रखे हैं उनको हमें इस तरह से फ्राई कर लेना है। बहुत ज्यादा लाल या बहुत ज्यादा गोल्डन नहीं करना है, हल्का हल्का इस तरह से किसी किसी पनीर पे कलर आने लगे ना और बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाए। बहुत अच्छे से फ्राई कीजिएगा इसको, अच्छे लगता है कि जब इस सब्जी को हम फ्राई किए हुए थोड़ा थोड़ा सा इसके अंदर क्रिस्पीनेस होता है ना पनीर के ऊपर का, ये लाल लाल जो कलर होता है ना, उसके बाद में सब्जी का स्वाद भी बढ़ जाता है। तो बिल्कुल हलवाई लोग किस तरह से सब्जी बनाते हैं और एक ही कढ़ाई में सारे काम कर जाते हैं, वो मैं आपको तरीका बता रही हूँ। ये देखिए पनीर हमारा हो गया है अच्छे से फ्राई, बहुत ज्यादा लाल काला कुछ नहीं किया है। किसी किसी पनीर को जो आप देख रहे होंगे गोल्डन कलर हल्का सा आया है, बस इतना इसी तरह से फ्राई करना है देसी घी के अंदर और इसको निकाल देना है हमें इस तरह से बाहर। और अब मैं यहाँ पर जो ग्रीन चिल्ली है जो हमने दो लंबाई में इस तरह से काट के रखी है, उसको भी मैं हल्का सा इस तरह से फ्राई करूंगी। इसको मैंने इस तरह से छर्रे पे रख दे रखकर और फिर कढ़ाई में डाला है ताकि इसके जो छींटे हैं वो बिल्कुल बाहर ना आए। आ जाते हैं फिर भी। और ऐसे कितने लोग हैं आप में से जो इस तरह से छींटे जैसे ही गैस के चूल्हे पे बाहर आते हैं ना तो हाथों हाथ कपड़े से पोंछ लेते हैं। भाई मैं तो कर लेती हूँ। तो चलिए हल्की सी ग्रीन चिली को भी हमने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। और ये ग्रीन चिली के जो बीज है ना, जो मैं पहले से निकाल नहीं पाई, तो वो थोड़े से देसी घी के अंदर आ गए हैं। तो वो मैं इस छर्रे से जिससे मैं फ्राई कर रही थी उससे मैं इस तरह से यूं धीरे से हम निकालेंगे तो निकल जाते हैं बड़ी आसानी से। और इसी बीच मैंने गैस की आंच को बिल्कुल धीमा कर दिया और डालूंगी कुछ साबुत मसाले, एक कमल फूल, तीन चार लौंग और ये है थोड़ी सी जावित्री और ये डाली मैंने थोड़ी सी दालचीनी और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ बड़ी इलायची। थोड़ा सा बस उसको मैंने छिलका साइड से खोल दिया, पूरी पूरी बड़ी इलायची हमने एक डाल दी है। एक टेबल स्पून डाला था मैंने जीरा। सारे साबुत मसालों का देसी घी में जैसे ही फ्लेवर आया हमने डाल दिया गार्लिक और दो ग्रीन चिली को जो हमने चॉप करके रखा था वो। अब इसे हमें भुनना है अच्छे से, मीडियम टू हाई और हाई टू मीडियम, और सिमर करते हुए गैस को जलने ना पाए ये सारे मसाले। और ये आयरन की कढ़ाई में इस सब्जी का स्वाद और इस सब्जी के अंदर के जितने भी फायदे होते हैं ना वो दुगने हो जाते हैं। भैया आयरन जो है किसको नहीं पता है कि वो हमारी हेल्थ के लिए कितना अच्छा रहता है।
तो मैं तो ऐसी ट्रेडिशनल सब्जियां जो है वो आयरन की कढ़ाई में बनाना ही प्रेफर करूंगी। तो लगभग डेढ़ दो मिनट तक मैंने आ, इन सबको भुना और उसके बाद डाल दिए मैंने सूखे मसाले और जो हमने टमाटर चॉप किए हुए थे वो। सूखे मसालों में मैंने डाला था वन टीस्पून हल्दी और थ्री टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर टू टीस्पून। बस इससे ज़्यादा मैंने अभी मसाले नहीं डाले हैं। इन सबको मैंने दो मिनट तक बिल्कुल धीमे से मीडियम आंच करते हुए भुना है। चॉप किए हुए टमाटर को हमने अच्छे से साथ में भून लिया और अब ये थोड़े से और सॉफ्ट हो जाए और ग्रेवी बढ़िया से इसका जो देसी घी है वो ऊपर बिल्कुल तैर के आ जाए। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी का इस्तेमाल किया है। गैस की आंच को कर दूंगी धीमा और ढक्कन लगा दूंगी यहाँ पर दो मिनट के लिए बिल्कुल सिमर आंच पे। और दो मिनट के बाद में जब आप इसका ढक्कन हटाएंगे ना तो ये देखिए रंगत देखिए आप ग्रेवी की और मसालों की, तो कितना अच्छे तरीके से आप इन मसालों को भून लेंगे ना, जितना भी अच्छे से भुनेंगे उतना ही सब्जी का स्वाद बढ़ जाता है। गरम मसालों का फ्लेवर आ चुका है, तो जो जो मुझे गरम मसाले जैसे दालचीनी है, कमल फूल है, बड़ी इलायची है, वो मैंने यहाँ पर अब बाहर निकाल दिए हैं। और अगर आपको लौंग भी दिख जाते हैं तो निकाल दीजिए, बाकी लौंग तो हमें खाते हुए भी दिख जाएंगे तो हम उसे निकाल लेंगे। अब इस पूरे भुने हुए इस ग्रेवी वाले मसाले को हम जो है बाहर निकाल लेंगे एक इस तरह से बाउल के अंदर। और अब इस कढ़ाई में डालेंगे फिर से देसी घी। जी हाँ, राजस्थान और haldi matar paneer ki sabji और देसी घी, बस डाले जाइए डाले जाइए। तो ये सब्जी बनती है पूरी तरह से देसी घी के अंदर। तो मैंने यहाँ पर लगभग बड़े वाले पांच से छह चम्मच देसी घी और डाल दिया है और ये उसमें डालूंगी जैसे ही देसी घी मेल्ट हो गया पूरी तरह से हींग। जी हाँ, राजस्थान की सब्जियों में हींग ना हो ये भी पॉसिबल नहीं है। तो वन टीस्पून भर के हींग डालिए। जैसे ही हींग का फ्लेवर आ गया, हमने यहाँ पर हल्दी डाल दी कद्दूकस की भी, और इसे हम भुनेंगे अच्छे से बिल्कुल देसी घी के अंदर। राजस्थानी haldi ki sabji अगर आपने देसी घी में नहीं बनाई तो फिर उसका स्वाद में वो बिल्कुल मजा नहीं आएगा। तो ये इस सब्जी में मैं आपको इतना ही कहूंगी कि आपको बिल्कुल भी तेल का अगर आप इस्तेमाल नहीं करेंगे तो इस सब्जी का स्वाद बिल्कुल हेल्दी और बढ़ जाएगा और जो टेस्ट है उसका तो पता है ही है कि, और देखिए देसी घी मेरे को लग रहा है बिल्कुल कम है, क्योंकि देसी घी इतना डालना है हल्दी को भूनते वक्त कि हमारी हल्दी बर्तन से बिल्कुल चिपकने ना पाए। और मैं इस हल्दी को मीडियम आंच करते हुए पाँच मिनट तक मैंने यहीं पर भुना है बहुत अच्छे से देसी घी में, जिस तरह से हम गाजर के हलवे में गाजर को भूनते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। तो यहाँ मुझे घी अभी भी कम लग रहा है तो मैंने एक बड़ा चम्मच और देसी घी डाल दिया है। और भाई मुझे तो ये देखिए देसी घी की जो बात आती है ना haldi ki sabji में, तो मुझे तो ये देसी घी में सब्जी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैंने तो इसमें घी डालने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं की है। और अब ढक्कन लगा दिया मैंने एक मिनट के लिए, ताकि घी जो है ऊपर से बिल्कुल इस तरह से निकल आए और हल्दी अच्छे से भुन जाए और सॉफ्ट हो जाए।
तो बस मैंने एक मिनट के बाद में ढक्कन हटाया है। हल्दी को हमने पाँच मिनट तक पहले वैसे भी भून लिया था और एक डेढ़ मिनट के लिए मैंने ढक्कन लगा दिया ताकि ये हल्दी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है क्योंकि हमने इसको बहुत ही अच्छे से कद्दूकस किया है इस तरह से। अब वन फोर्थ कप पानी मैंने डाल दिया है ताकि इसे मैं और अच्छे से पका पाऊँ। और अब पानी डालने के बाद में मैं यहाँ पर फिर से इसको ढक्कन लगा दूंगी बिल्कुल धीमी आंच पे। तो आप देख रहे हैं कि इस सब्जी के अंदर आपको पेशेंस की ज़रूरत है, लेकिन इतनी ज़्यादा भी पेशेंस की ज़रूरत नहीं है, यहाँ बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है, बस थोड़ी सी सावधानी की ज़रूरत है। पाँच मिनट फिर से ढक्कन लगाया हमने पानी को डालने के बाद में, तो पानी पूरी तरह से ड्राई हो गया है और देसी घी ऊपर से निकल के आ गया है। बस एक बार फिर से चला लेते हैं और अब इसके अंदर डालेंगे हम बाकी की बची हुई चीज़ें। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना पूरे घर में, भूख बढ़ती जा रही है मेरी, मैं आपको बता नहीं सकती। ये सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। और अब हमने जो ग्रेवी रेडी की थी ना मसालों से भरपूर, वो मैंने यहाँ पर इसके अंदर मिक्स कर दी है। और इसी आ, बाउल के अंदर मैंने दही डाल दिया है जो कि मैंने वहाँ हैंड बीटर से उसको अच्छे से मिक्स कर लिया था। तो पहले जो हमने ग्रेवी मसाला रेडी की है वो डाल दी मैंने इसके अंदर, और ग्रीन चिली को मैंने जो फ्राई करके रखा था वो डाल के अच्छे से मिला लिए। और अब मैंने डाल दिए यहाँ पर मटर जो कि अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं क्योंकि हमने उसको कवर करके रखे थे बिल्कुल गर्मा गर्म पानी के अंदर। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिलाएंगे। आप सोच रहे होंगे ना कि अभी तक मैंने इसमें पनीर नहीं मिलाया है और नमक भी नहीं मिलाया है। जी हाँ, मुझे बिल्कुल पता है कि नमक अभी मैंने क्यों नहीं मिलाया है। अब मिलाएंगे हम नमक को, क्योंकि नमक को अगर आप पहले डाल देंगे तो ये सब्जी जल्दी चिपकने लगती है। नमक वही स्वाद अनुसार। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स किया मैंने यहाँ पर। अभी हमने पनीर क्यों नहीं डाला उसका रीज़न भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देख रहे हो आप, घी ही घी बिल्कुल बढ़िया तरीके से तैर रहा है और अब ये और निकल के आ जाएगा क्योंकि हमने डाल दिया इसमें हैंड बीटर से बीट किया हुआ दही हमारा, और दही को भी अच्छे से मिक्स कर लिया इस सब्जी में। फिर से कर दी गैस की आंच को धीमा और इसे पकने के लिए छोड़ दिया मैंने लगभग दस मिनट के लिए। जी हाँ, वैसे ऐसा नहीं है कि आप दस मिनट से पहले ढक्कन नहीं हटा सकते, सब्जी नीचे से बिल्कुल भी जलनी नहीं चाहिए, हल्दी बहुत जल्दी चिपकती है इसलिए। और अब आप देख रहे हैं देसी घी इतना ऊपर से आ गया है और दही की तरी भी ऊपर तक आ गई है। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा घी है तो ये बिल्कुल भी ज़्यादा घी नहीं है। एक बार आप इसी मेजरमेंट से ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि ये हल्दी रखे रखे घी को पूरी तरह से सोख लेती है। और फिर हमारे राजस्थान में घी की बात ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता। और वैसे आप अपने हिसाब से घी की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है हरा धनिया, लेकिन आप सोच रहे हैं ना कि अभी तक मैंने पनीर क्यों नहीं डाला। तो देखिए ये है एक किलो आ, haldi ki sabji, मटर भी डल रहे हैं, पनीर भी डल रहा है, तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी है, तो मैं करूँगी इसे स्टोर। तो मैंने इसीलिए सिर्फ ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है, क्योंकि मैं इस हल्दी मटर की सब्जी को स्टोर करूंगी विदाउट पनीर। पनीर दूध की चीज होती है और उसे आप बहुत लंबे टाइम तक स्टोर नहीं कर सकते हैं। अब ये haldi ki sabji आप बहुत लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। मैंने तो इसे दो महीने तक भी रखा हुआ है, बिल्कुल वही स्वाद रहता है। और अब बची हुई सब्जी में मैंने डाल दिया बाकी का जो हमने पनीर है ना फ्राई करके, जैसे कि अभी जो हम दो तीन दिन में ये सब्जी खाने वाले हैं, तो आधी सब्जी को मैंने बिना पनीर के स्टोर करके रखा है फ्रिज में, और ये इसके अंदर मिला लिया मैंने पनीर। बस गैस की आंच को कर दिया बंद और ये तैयार है हमारी haldi matar paneer ki sabji rajasthani तड़के के साथ में, बिल्कुल rajasthani स्टाइल में। बहुत ही आसान तरीका है, बस थोड़ी सी सावधानी और थोड़ी सी समझदारी। बाकी इसमें ऐसी कोई भी बड़ी बात नहीं है कि आप किसी भी देश के हिस्से में रहते हैं तो आप इस सब्जी को नहीं बना सकते हैं। तो चलिए इस सर्दी हो जाए ये rajasthani मेरे जोधपुर शहर की haldi matar paneer ki sabji मेरे तरीके से। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ जाने से पहले वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब तो आपने अब तक कर ही लिया होगा चैनल को। तो मुझे रहेगा आपके कमेंट्स का इंतजार। देखिए मैं तो चली इसे खाने, और आप देख रहे हैं कितनी डिलीशियस लग रही है खाने में, तो बहुत ही स्वाद है ये हमारे यहाँ के देसी घी की haldi matar paneer ki sabji. तो चलिए जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।